आइए हम इस थार मरुस्थल के एक गाँव में चलते हैं। ये गाँव जो है वो राजस्थान के सुदूर पश्चिम में जैसलमेर में है और जैसलमेर से भी 90 किलोमीटर दूर भारत और पाकिस्तान की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, वहाँ पर ये गाँव बसा हुआ है। इस गाँव का नाम है लुणार। इस लुणार गाँव के बाद और कोई गाँव नहीं है, सिर्फ़ एक छोटी सी ढाणी या जो यहाँ पर टोले के नाम से जाना जाता है, वही यहाँ पर नज़र आती है, जिसे रतन सिंह की ढाणी कहा जाता है। यहाँ पर बहुत छोटे छोटे घर और बस रेत ही रेत दिखते हैं, क्योंकि यहाँ जलवायु बहुत ही शुष्क है और कभी-कभी तो यहाँ रेत की आंधियाँ भी चलती हैं। थार एक बहुत गर्म मरुस्थल है, जहाँ दिन में तापमान बहुत बढ़ जाता है और रात होते होते ठिठुरन लगने वाली सर्दी जो है वो बढ़ जाती है। सोचिए और विचार कीजिए कि ऐसा क्यों होता होगा या तापमान में इस परिवर्तन का क्या कारण है, और अपने शिक्षक से कक्षा में चर्चा कीजिए। इस क्षेत्र में पानी का कोई स्थायी स्रोत नहीं है। यहाँ जितनी भी बारिश होती है वो इतनी पर्याप्त नहीं होती कि यहाँ जंगल पनप पाए। कहीं कहीं पर हमें खेजड़ी के एक दो वृक्ष या झाड़ जो हैं वो अवश्य दिखाई देते हैं। थार की गोद में ये बसा गाँव जो है वो लगभग 200 घरों वाला है और सरहद से कुछ ही दूर पर ये स्थित जो गाँव है वो पूरे उस क्षेत्र के या पूरे इलाके में सबसे बड़ा गाँव है। यहाँ पर मेघवाल, सोडा राजपूत और मुस्लिम समुदाय के घर मिलते हैं। यहाँ के जो घर हैं वो मिट्टियों से बने हुए गोलाकार झोपड़ियों के रूप में देखने को मिलते हैं। अब वर्तमान समय में देखें तो पत्थरों के पक्के घर भी अब बनने लगे हैं। ये जो तीनों समुदाय हैं इनकी अपनी अपनी बस्तियाँ हैं और जिसे वहाँ पर वास कहा जाता है। ये वास एक दूसरे से दूर दूर स्थित होते हैं, जिन्हें वहाँ रहने वाले जो बुजुर्ग होते हैं उनके नाम से जाना जाता है। यहाँ सभी मोहल्लों की अलग-अलग बैठकें हैं और गाँव में लगभग पंद्रह मोहल्ले और उनकी पंद्रह बैठकें भी हैं। आजीविका चलाने के लिए ज़्यादा स्रोत जो है वो उपलब्ध नहीं है। भूजल का स्तर भी यहाँ पर बहुत गहराई में मिलता है, लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ पच्चीस मीटर की गहराई में, और वो भी खारे जल के रूप में मिलता है। पीने का पानी जो है वो यहाँ के लोग सरकारी नलकूप पर निर्भर रहते हैं। आजकल नवनिर्मित जो मकान है वहाँ पर बारिश के दौरान जो जल आता है उस जल संग्रहण के लिए भी उचित व्यवस्था की जा रही है। रेगिस्तान में तो सबसे कीमती वस्तु जो है वो पानी ही होता है, जो यहाँ लोगों को अपनी जान से भी ज़्यादा संभाल कर रखना पड़ता है।
इस क्षेत्र में हम देखेंगे जुलाई, अगस्त और सितंबर में बादल तो आते हैं, लेकिन आते हैं और उड़ते हुए ही निकल जाते हैं, वो बरसते नहीं हैं। और कभी ऐसा होता भी है कि बारिश थोड़ी बहुत हो भी गई तो ये ज़मीन तक पहुँचने से पहले ही वाष्प बनकर उड़ जाती है। ऐसा भी नहीं कि पूरे क्षेत्र में वर्षा हो। अक्सर एक गाँव में बारिश होती है तो दूसरे गाँव में नहीं। साल भर में सिर्फ़ 10 से 15 दिन ही बारिश होती है और ये बारिश जो है इसका औसत 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होता। कुछ साल पहले ये देखा गया कि लगभग 45 किलोमीटर दूर स्थित जो केरिया गाँव है, वहाँ से ढाबरी तक पाइप के द्वारा पानी ले जाया जाता था और उसके बाद जल, सभी गांवों को जल जो है वो गाँव में वितरित किया जाता था। और आज भी बहुत सारे लोग यहाँ पानी को छोटी छोटी कुइयों में संभाल कर रखते हैं। आप चित्र में भी देख पा रहे होंगे कैसे कुछ लोग इन पर ताले भी लगा कर रखते हैं, क्योंकि अभी हमने कहा ना कि जान से भी ज़्यादा संभाल कर यहाँ पानी को रखा जाता है। और इससे पता चल रहा है कि जल कैसे एक रेगिस्तान में सबसे बहुमूल्य संसाधन है। आजीविका चलाने के लिए यहाँ लोग अधिकांशतः पशुपालन करते हैं या मजदूरी करते हैं। खेती तो ज़्यादा संभव नहीं है। कुछ ही एक जो परिवार हैं वो लगभग पाँच से छह महीनों के लिए कृषि करते हैं, जो पूरी तरीके से बारिश पर निर्भर होती है। और बारिश की कमी के कारण ज्वार और बाजरा ही यहाँ की प्रमुख फ़सल है, जिन्हें पानी की कम आवश्यकता होती है। लोग मतीरे, खरबूजे के समान एक फल होता है, मतीरा। इस मतीरे के बीज भी बेचते हैं और जिससे तेल निकाला जाता है। यहाँ भेड़, बकरियाँ, गाय और ऊँट जो है वो मुख्य पशु होते हैं। लोग मूल रूप से पशु को बेचते हैं और दूध घी का इस्तेमाल केवल घर की ज़रूरतों के लिए ही हो पाता है। हालाँकि अब लोगों ने दूध भी बेचना शुरू कर दिया है और डेयरी की गाड़ी रोज़ाना आती है और सब इन गाँव से दूध इकट्ठा करके ले जाती है। कुछ साल पहले तक जो है वो बाड़मेर में स्थित बालोतरा था, वहाँ लगने वाला पशु मेले में सभी लोग अपने पशुओं के साथ जाते थे। पशुओं को यहाँ चराने के लिए आसपास लगभग 10 से 15 किलोमीटर तक ले जाया जाता है और गायें और ऊँट तो अपने आप चर लेती हैं, लेकिन भेड़ और बकरियों के साथ आदमियों को जाना पड़ता है। गाँव में घर के अतिरिक्त लोगों के पास अपनी अपनी ढाड़ियाँ भी हैं, जहाँ वे इन ढाड़ियों में अपने पशुओं के साथ जाते हैं। जो रेतीला रेगिस्तान है, रेगिस्तानी क्षेत्र में जो चलते फिर चलते फिरते आपको एक दो घर दिख जाएँगे, वो जो दूर दूर स्थित हैं, इन्हीं को ढाणी कहा जाता है।
तो बच्चों, हमने देखा इस रेगिस्तान में कैसे जल को संग्रह संग्रहण करके रखा जाता है या लोग इसके लिए क्या-क्या मशक्कत करते हैं, ये यहाँ पर कितना महत्वपूर्ण है। इसी संदर्भ में हम बात करते हैं कि जल का संरक्षण और प्रबंधन क्यों आवश्यक है और इसके लिए हमें क्या-क्या तरीके अपनाए जाने चाहिए। बच्चों, जल जो है वो एक मानव जीवन के साथ-साथ वनस्पति जगत के लिए भी कितना महत्वपूर्ण है, इस बात का अंदाज़ा हमने अभी लगा लिया। इस एक छोटे से गांव के में जो जल प्रबंधन के लिए या जल के उपयोग के तरीके को जो हमने देखा, उसके माध्यम से समझा कि एक मरुस्थल में जो है वो पानी का प्रबंधन, जल का प्रबंधन और उसका समुचित उपयोग कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। और सिर्फ मरुस्थल में ही नहीं, अभी हमने कहा कि यदि हम संपूर्ण विश्व में भी बात करें तो वहाँ पर मानव जीवन के साथ-साथ ये वनस्पति और पशु जगत के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि बिना जल के तो हम जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते। और एक तो जीवन की ही कल्पना नहीं हो सकती, और दूसरी बात, जब हम विकास की बात कर रहे हैं, औद्योगिकरण की बात कर रहे हैं, नगरीकरण की बात कर रहे हैं, तो इसकी भी जो कल्पना है, इस विकास की भी कल्पना जो है वो बिना जल के अधूरी रह जाती है। तो हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमारे जीवन के लिए आवश्यक इस जल का प्रबंधन किया जाए, और इसके लिए हम कौन से तरीके अपना सकते हैं जल के प्रबंधन के लिए। तो हम देखें कि ये हम सभी का उत्तरदायित्व है कि हम जल को प्रदूषित होने से बचाएं। इसके लिए हम चाहे वो घरेलू अपशिष्ट हो या औद्योगिक अपशिष्ट, इन सभी को हम जल में ना बहाएं। इसके साथ ही साथ आ, हम ये देखेंगे कि जो पीने के पानी के स्रोत होते हैं उसके आसपास जो है वो हम जल को दूषित ना करें, या दूसरे कपड़े धोने के लिए या फिर हम कहें कि नहाने के लिए, ये सभी चीज़ों के लिए वहाँ पर पीने के पानी के या पेयजल के स्रोत के आसपास इस तरह से जल का उपयोग जो है वो ना किया जाए। जो हमारा भूमिगत जल है, जो लगातार जिसका लेवल स्तर जो है वो नीचे गिरता जा रहा है, उसके उसे बचाने के लिए हमें समुचित उपाय जो हैं वो करने चाहिए। साथ ही साथ हम देखेंगे जो अधिक वर्षा वाले क्षेत्र हैं, उन अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों से जहाँ पर वर्षा की कमी है और जल की आवश्यकता अधिक है, तो उस अधिक वर्षा वाले क्षेत्र से कम वर्षा वाले क्षेत्र की तरफ हमें नहरों के माध्यम से हम जो है पानी को वहाँ तक पहुँचा सकते हैं और वहाँ पर लोगों की आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं। तो ये कुछ तरीके हैं जिन्हें अपनाकर हम अपने जल की आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं, या मैं ये कहूँ कि जल का एक समुचित प्रबंधन जो है वो हम अपना सकते हैं। और हम प्राचीन समय से ही देखते हैं कि जल को सुरक्षित रखने के लिए, संरक्षित रखने के लिए प्राचीन समय से ही आ, कुछ तरीके जो हैं वो परंपरागत तरीके अपनाए जाते हैं। इसके लिए कुएँ बनाना, बावड़ी बनाना, तालाब बनाना या नदी के मार्ग को मोड़कर जो जहाँ पर अधिक सिंचाई की आवश्यकता है या अधिक जल की आवश्यकता है उन स्थानों तक इस आवश्यकता को पूर्ति करना, जो जल है जिसमें जल कुंभी की अधिकता हो जाती है, जिससे जल दूषित होता है, उसे साफ करना, ये कुछ तरीके हम पहले से ही देखते आ रहे हैं, प्राचीन समय से ही देखते आ रहे हैं, जिसे अपनाकर जो है जल का प्रबंधन किया जाता है। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि जल का ये जो आ, आ, हम परंपरागत जो प्रबंधन है, अब इसे बहुत अधिक चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। वो क्यों? वो इसलिए कि वर्तमान में जो ये जो जल स्रोत हैं, जैसे हमने बात की कुएं, बावड़ी, तालाब, ये सब की उपेक्षा की जा रही है। और बहुत जो बहुत सारी जो पुरानी बावड़ियाँ हैं, बावड़ियाँ मतलब जो छोटे तालाब होते हैं, है ना, वहाँ पर इन तालाबों आदि पर जो है वो अतिक्रमण कर लिया जा रहा है। और जब इन्हें अतिक्रमण कर रहे हैं तो इन्हें इन तालाबों और बावड़ियों को पाट दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है। जबकि आज जो है वो जल संकट के निरा, निराकरण के लिए कहें हम, इस समस्या के समाधान के लिए ये एक महत्वपूर्ण साधन हो सकता है, जिसे हम अपने विकास की आड़ में इसका जो दुरुपयोग है वो कर रहे हैं। टांका जो है वो थार मरुस्थल की या थार के इलाके की एक परंपरागत वर्षा के जल को संग्रहण करने की विधि होती है। एक प्रकार से हम कह सकते हैं टांका जो है वो एक भूमिगत छोटा सा कुआं होता है, जहां पर मकानों के छत पर जहां पर मकानों के छत और जो अन्य पक्के क्षेत्र होते हैं, जल संग्रहण क्षेत्र होते हैं, वहां से जो जल, वर्षा का जल बह कर आता है वो इन पक्के टांकों में पहुंचा दिया जाता है या वहां तक उसका स्रोत जो है वो बना दिया जाता है, जिससे इन छतों से या पक्के जल संग्रहण क्षेत्रों से उन टांकों की तरफ जो है वो पानी वहां पर स्टोर हो जाता है।
ये लगभग पाँच मीटर की गहराई पर बनाए जाते हैं और लगभग दो से तीन मीटर की चौड़ाई वाले होते हैं ये टांके। और टांके की जो बाहरी दीवार होती है, जहाँ से जल आता है, वहाँ पर फिल्टर या एक छन्नी लगा दी जाती है जिससे कि जो गंदा जल है वो साफ हो जाए। हम देखेंगे कि थार के इलाके में जो बाड़मेर है, जैसलमेर और बीकानेर, इन तीनों ही जिलों में ये जो टांका है वो बहुतायत में पाया जाता है। और बच्चों, हम तो इस बात से बहुत अच्छे से आ, हमें ज्ञान है कि अभी वर्तमान में भी जो भूमिगत जल का स्तर नीचे जा रहा है, तो ये अब नई जो बिल्डिंगें बन रही हैं, नए भवन का जो निर्माण किया जा रहा है, वहाँ पर इस बात को प्रमुखता दी जा रही है कि वर्षा का जो जल छत में आता है, इन पक्के छतों में आता है, उसका संग्रहण किया जाए। भूमिगत तरीके या हम कहें कि धरातल के नीचे एक संग्रहण केंद्र बना दें, हम कहें कि छोटा सा कुआँ बना दें, जहाँ से इन छतों का पानी या सड़कों का जो पानी है वो वहाँ से व्यर्थ ना बह जाए और वहाँ पर स्टोर हो जाए, जिससे कि भूमिगत जल का स्तर जो है उसे हम बराबर बना कर रखें, वो बहुत ज़्यादा नीचे ना जाने पाए। हमने देखा कि ये कुछ विधियाँ थी जल संरक्षण की परंपरागत विधियाँ। अब हम आधुनिक जीवन में या आधुनिक समय में जल जल संरक्षण को किस तरह से संरक्षित रखते हैं जल को, तो आधुनिक जो जल संरक्षण की विधियाँ हैं उस पर चर्चा करते हैं। अभी वर्तमान समय में जल संरक्षण के लिए प्रतिवर्ष 22 मार्च को जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। इसके साथ ही साथ जो वर्तमान समय में आ, हम जल संकट से जूझ रहे हैं, तो इस और लगातार बढ़ते हुए इस जल संकट को देखते हुए जल संरक्षण के लिए इसके अलावा और भी कुछ विधियों को अपनाया गया है, जैसे बांध और नहर बनाना, बूंद बूंद और फव्वारा सिंचाई प्रणाली जिसे ड्रिप एंड स्प्रिंकल इरिगेशन भी कहा जाता है। इसके साथ ही जो दूषित जल होता है उसे साफ करके रिसाइकल करना, मतलब उसे फिर से उपयोग के लायक बनाना। और इसमें सबसे अधिक जो है आधुनिक विधि जिसे रूफटॉप जल संग्रहण विधि कहते हैं, इसमें सबसे नवीन और कम वर्षा वाले क्षेत्रों के लिए सबसे अधिक उपयोगी विधि है रूफटॉप जल संग्रहण विधि। इसकी अभी हमें हमने थोड़ी देर पहले चर्चा भी की थी कि वर्षा का जो जल आ, मकानों की छत पे, बिल्डिंगों की छत पर जो रहता है, उसे ज़मीन के नीचे एक टंकी बनाई जाती है, पानी की टंकी या हौज का निर्माण किया जाता है और इसमें उस भवन या जो भी बिल्डिंग है, मकानों की जो छतें हैं, उसमें वर्षा का जो जल आता है उसे इस टंकी में स्टोर करके संरक्षित करके रखा जाता है। और जब भी आवश्यकता होती है, जितनी मात्रा में आवश्यकता होती है, उस मात्रा के अनुसार जो है वो इस पानी का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, हमने बात की कि जल का संरक्षण और वर्तमान में इसकी बढ़ती हुई आवश्यकताओं पर भी हमने बात की और ये हमारे लिए कितना आवश्यक हो जाता है। और इसीलिए हम एक तो सभी जगह में विश्व में चाहे हम किसी भी क्षेत्र में चले जाएं, इसके बिना भी हमने कहा ना कि अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते, लेकिन जहाँ पर कर, कम वर्षा वाले क्षेत्र हैं या जो शुष्क क्षेत्र हैं, मरुस्थलीय क्षेत्रों की जब हम बात करते हैं तो यहाँ तो ये एक अनिवार्य, एक अनिवार्य आवश्यकता बन जाती है, क्योंकि यहाँ पर तो ऐसे भी पानी की कमी होती है। और इसी संदर्भ में हम देखते हैं कि जो राजस्थान है वहाँ पर एक लोकगीत जो है वो प्रचलित है बहुत ज़्यादा, जिस ये लोकगीत जो है वहाँ पर पानी की आवश्यकता कैसे पूरी की जाए या उसके, उसका संरक्षण की आवश्यकता क्यों है और हम ये कार्य क्यों नहीं कर सकते, इस संदर्भ में ये लोकगीत यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रचलित है। इस लोकगीत का ये अर्थ है कि जब मधुमक्खियाँ जो हैं वो फूलों के कण का एक एक रस या हम कहें उसका सूक्ष्म कण जो है वो एकत्र कर सकती हैं और एक शहद का पूरा ढेर लगा सकती हैं उस बूंद बूंद को इकट्ठा करके, तो क्या हम इंसान जो है वो बादलों से इतनी अधिक मात्रा में बरसता हुआ जो जल है या हम उसे बरसता हुआ रस कहें, तो क्या हम इंसान इस बरसते हुए, बरसते हुए रस को नहीं सहेज सकते, नहीं इकट्ठा कर सकते? और ये जो लोकगीत है हम कह सकते हैं कि हमें एक शिक्षा दे रही है, एक सीख दे रही है एक छोटी मधुमक्खी के माध्यम से। और वाकई में वर्तमान समय में ये हमारे लिए एक अनिवार्य हो गया है। यदि हम अभी से सतर्क नहीं होते हैं और जल संरक्षण के प्रति अपने इस उत्तरदायित्व को नहीं समझ पाएंगे तो भविष्य में हमें एक बहुत बड़ी चुनौती और समस्या का सामना जो है वो करना पड़ सकता है। तो बच्चों, आज हमने देखा कि हमारे भारत के जितने भी प्राकृतिक स्वरूप हैं उस पर हमने चर्चा की, विस्तृत चर्चा की। वहाँ पर रहने वाले लोगों का जीव, जीवन जो है वो कैसा होता है, कैसा रहन सहन होता है, उनके आर्थिक क्रियाकलाप किस प्रकार के होते हैं और कुछ समस्याओं पर भी हमने बात की। और इन सब पर एक एक प्राकृतिक स्वरूप पर आपको अपने बोर्ड परीक्षा के उद्देश्य से भी इसी तरीके से आपको इसे तैयार करना है। एक एक प्राकृतिक स्वरूप क्या है, उसमें जो हमने छोटे-छोटे टर्म्स पढ़े हैं, उनका विभाजन, चाहे वो भौतिक विभाजन हो या हमने प्रादेशिक विभाजन की भी बात की, इन सबको आपको मानचित्र के हिसाब से तैयार करना है।